इसे मेरे पिछे कंदाली की जो शब्जी बनती है और इसके चापती नटल टी नटल टी बनती चापती बनती है बिच्चु घास एक पका का जंगली पौदा है इसे छूने से करंट जैसा अनुबा होता है यहाँ पौदा उत्रकंड के हिमालई इलाके में पाजाता है और इस पौधे को कुमाउ मंडल में शिशौन के नाम से जानाता है गडवाल में इसे कंडाली कहते हैं और इस पौधे से बिच्चु के डंग जैसा अनुबव होने के काश से बिच्चु घास के नाम से जाना जाता है इस पौदे के पत्तों वो तनू पर हलके काटे भी होते हैं और शुई की तरह होते हैं यहाँ एक मेडिशनल प्लांट है क्या प्लांट करें के पैसे और शुगांट है यहाँ दी प्लांट शुखे अच्छी ट्रॉश सकती है और यह और शिदी प्लांट है इसमें फैबर है कैल्सियम है मैंगनिसियम है इसके पत्तों में और इसके नेटल टी बनती है तो अगर उत्राखंट को आई को बनानी है तो एक दम इसको बनाना पड़ेगा कंडाली शिशॉण और इसको बिच्चु घास एक प्रकार का बारामासी जंगली जड़ी बूटी है जिसमें अक्षर खरपत्वार या बेकार पौधा समझा जाता है लेकिन अपने गुणों के कारण यहां बिभिन प्रकार का पौधा और इसमें एंटी आक्षिडेंट का काम करता है और इसके पत्ते जर तना होते हैं यहां एक औशुदी जड़ी बूटी नैटल परिवार से सम्मंदित है बिच्चू बूटी के पौधें आम दोर पर दो से चार फिट तक उचे होते हैं यहां पौधा सीधा बढ़ता है इसकी पत्तियां कुछ कठोर और दिल के आकार की होती है और इसकी बाहरी किनारे दात के समान होते हैं इस पौधे के फूल पीले या गुलावी होते हैं पूरा पौधा छोटे छोटे बालों से धका होता है और यह बुखार आने पर सरीर में कमजोरी तंत्र मंत्र से बिमारी भगाने पित्त दोस गठिया सरीर को किसी भी हिस्से में मोच जपरन मलेरिया जैसे बिमारी में यह जड़ी पूठी बहुत ही काम आती है और यह उत्रखंड में हर जगों पाया जाता है प्रुती छेत्र में इसकी साग सबजी भी बनाई जाती है इसको तासीर गरम होती है यह जहम स्वात की बात कहें तो पालक की साग की तरो ही स्वादिश्ट भी होत जाए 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 झाल झाल